हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल INVESTMENT ka bazar पर। दोस्तों, इस वीडियो में हम renuka sugar के स्टॉक पर चर्चा करने वाले हैं। आज साढ़े चार परसेंट का फॉल आपको renuka sugar के स्टॉक में बनता हुआ देखने को मिला है। कल डेफिनेटली सारे शुगर्स तेजी में थे, लेकिन आज शुगर स्टॉक्स जो थे वो आपको पिटते हुए देखने को मिले। पचास रुपए के इंपॉर्टेंट लेवल को फिर से ये शेयर तोड़ता हुआ देखने को मिला है और पचास के नीचे क्लोजिंग आई है। पचास रुपए एक बहुत इंपॉर्टेंट जोन है स्टॉक के लिए। जब तक ये पचास रुपये ऊपर है तब तक तेजी का स्कोप है, लेकिन जब जब ये पचास के नीचे गया है बड़ी गिरावट ये शेयर करता हुआ देखने को मिला है। क्या होंगे टेन मार्च के टारगेट, इस वीडियो में सारी जानकारी आपको जानने को मिलेगी, तो वीडियो को पूरा एंड तक देखना। वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके लाइक करके जरूर जाएगा। दोस्तों चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले फ्रेंड्स आप देख सकते हैं आज स्टॉक के दिन का चार्ट है। स्टार्टिंग अच्छी होती है, फ्लैट इस नोट पर ओपनिंग होती है, लेकिन फिर जैसे जैसे मार्केट में गिरावट होती है ये स्टॉक गिरता हुआ देखने को मिलता है। लगभग इक्यावन के करीब ये शेयर बढ़ रहा था, लेकिन फिर जैसे ही मार्केट में गिरावट आती है स्टॉक दिन के लोस पर क्लोजिंग देता हुआ देखने को मिलता है। लेकिन फिर भी अगर अपन देखें लास्ट पाँच दिनों में साढ़े आठ परसेंट ऊपर अभी भी ये काउंटर है। फोर्टी फाइव रुपीज़ का फिफ्टी हुआ है, फिर गिरावट करी एंड करंटली फोर्टी एट पर ये ट्रेड कर रहा है। तो जब तक दोस्तों डिसाइसिवली फिफ्टी, फिफ्टी वन के ऊपर स्टॉक की क्लोजिंग नहीं आएगी तब तक ब्रेकआउट नहीं बनता हुआ देखने को मिलेगा। वहीं अगर अपन बात करें दोस्तों आज मार्केट की, तो आज मार्केट में एक्सपायरी का दिन था। एक्सपायरी का प्रेशर जो था वो मार्केट पर पड़ता हुआ देखने को मिला है। निफ्टी 165 पॉइंट नीचे, बैंक निफ्टी 320 पॉइंट्स नीचे और Nifty mid cap index 170 points नीचे। मेजरली तो मिड कैप इंडेक्स का ही फर्क पड़ता है इन स्टॉक्स पर, मेजरली मिड कैप काउंटर्स है। तो मिड कैप में ऑलमोस्ट आधे प्रतिशत की गिरावट थी। Plus last time mid cap में तेजी कम थी, लेकिन फिर भी ये स्टॉक्स ऊपर थे। तो आज छोटी सी गिरावट हुई मिड कैप में, उसका ही बड़ा इंपैक्ट इन काउंटर्स में बनता हुआ देखने को मिला है। अगर वॉल्यूम की बात करें तो 12 मिलियन की वॉल्यूम दोस्तों आज स्टॉक में आती हुई देखने को मिली, एक करोड़ बीस लाख शेयर ट्रेड होते हुए देखने को मिले। वहीं अगर अपन करंटली देखें तो 29.67% के करेक्शन पर अभी भी आपको ये शेयर मिलता हुआ देखने को मिल रहा है। एंड इस महीने में डेफिनेटली अभी भी काउंटर आउट परफॉर्मिंग जोन पर ही है, क्योंकि इस महीने में दो परसेंट की तेजी इस काउंटर ने की है। निफ्टी ने 1.7% का फॉल दिखाया है। वहीं अगर अपन बात करें स्टॉक के दिन की रेंज की, तो पचास रुपये पिचहत्तर पैसे का स्टॉक का आप कह सकते हैं इंट्राडे हाई था एंड क्लोजिंग इंट्राडे लो के बेहद करीब आती हुई देखने को मिली है। वहीं अगर अपन बात करें वॉल्यूम की, तो यहां पर भी एक इंटरेस्टिंग डेटा निकल कर आया है। जो कल के दिन स्टॉक में ब्रेकआउट हुआ था चार करोड़ की वॉल्यूम के साथ, वो आप यहां पर देख सकते हैं अट्ठारह परसेंट का डिलीवरी परसेंटेज है। बीस परसेंट से भी कम का डिलीवरी परसेंटेज आता हुआ देखने को मिला है। और मैंने हमेशा कहा है ट्वेंटी परसेंट से कम अगर डिलीवरी परसेंटेज होता है तो स्टॉक में नेगेटिविटी बढ़ती है। और ये आप देख सकते हैं अट्ठारह परसेंट का डिलीवरी हुआ है, पच्चीस परसेंट से घटकर एवरेज डिलीवरी परसेंटेज ऑलमोस्ट अट्ठारह परसेंट पर हुआ है। सात परसेंट का फॉल आपको यहाँ पर आता हुआ देखने को मिला है। आज का डिलीवरी परसेंटेज होप सो अगर पॉजिटिव हुआ तो चांसेस आर वेरी हाई कि रिबाउंड जो है वो आपको कल स्टॉक होता हुआ देखने को मिलेगा। वहीं अगर अपन टेक्निकल रेटिंग की बात करें तो बुलिश रेटिंग से घटकर यहाँ पर रेटिंग जो थी वो अब न्यूट्रल साइड पर कर दी गई है। डेफिनेटली एक और बड़ा इंडिकेशन है स्टॉक के लिए।
एंड अगर अपन रेजिस्टेंस की बात करें तो यहाँ पर मेजरली पचास रुपए के ऊपर के रेजिस्टेंस बच रहे हैं, लेकिन वो रेजिस्टेंस आज स्टॉक हिट नहीं कर पाया और लोअर साइड पर सपोर्ट टच करके दिख, दिखा चुका है स्टॉक। तो अब मेजरली आपको 47 40 का लेवल पर ध्यान रखना है। इस लेवल को आप अपना सपोर्ट लेके चल सकते हैं, स्टॉप लॉस लेके चल सकते हैं। एंड हायर साइड पर डेफिनेटली पचास रुपए का हर्डल स्टॉक को वापस सताएगा। एक बार अगर दोस्तों इक्यावन पर क्लोजिंग आ गई स्टॉक की तो जरूर दोस्तों हायर साइड पर चौपन से पचपन रुपए के तक के लक्ष्य तो आपको इजीली renuka sugar के स्टॉक में बनते हुए देखने को मिलेंगे। वहीं अगर अपन फोरम सेंटीमेंट की बात करें, 78% लोग बुलिश, 22% लोग बियरिश, तो रिटेल सेंटीमीटर भी अप ट्रेंड का ही इशारा कर रहा है, बट करंट ट्रेंड जो है वो न्यूट्रल साइड पर इंडिकेशन दे रहा है। एंड ओवरऑल अगर अपन सेंटीमेंट देखें तो सेंटीमेंट डेफिनेटली पॉजिटिव ही है। लास्ट पाँच दिनों में आठ परसेंट की तेजी स्टॉक करता हुआ देखने को मिला है, बट आगे की जर्नी स्टॉक को तभी तय कर पाएगा जब ये 51 के ऊपर क्लोजिंग देगा। चलिए दोस्तों अब चलते स्टॉक के इंटर के चार्ट्स पर और कल के एंड लॉन्ग टर्म के टारगेट्स पर चर्चा करते हैं। तो फ्रेंड्स मैं स्टॉक के चार्ट्स पर आ गया हूं और आप यहां पर क्लियरली देख सकते हैं एक, एक रिवर्सल यहां पर आपको नजर आता हुआ देखने को मिल रहा होगा। ऐसा लग रहा था कि स्टॉक एक वी शेप की रिकवरी दिखाएगा, लेकिन डेफिनेटली गिरावट करी है स्टॉक ने। बट स्टॉक की हमेशा हिस्ट्री रही है, जब जब दोस्तों स्टॉक ने तेजी करी उसके बाद गिरावट करी है, then again तेजी करी है। एंड अभी भी दोस्तों यही मुझे लग रहा है कि पैटर्न बनता हुआ देखने को मिल रहा है। मेजरली ये स्टॉक एक कंसोलिडेशन जोन में अब घुसता हुआ आपको देखने को मिल सकता है, और वो जो रेंज होगी कंसोलिडेशन की, वो रेंज दोस्तों लगभग दोस्तों फोर्टी एट रुपीज़ से फिफ्टी वन रुपीज़ के बीच में बनती हुई देखने को मिलेगी। I think so इसी रेंज में स्टॉक अभी कारोबार करता हुआ देखने को मिलेगा आने वाले एक से दो दिन। एंड उसके बाद अगर दोस्तों फिफ्टी वन रुपीज़ के ऊपर स्टॉक का ब्रेकआउट आता है तो वो ब्रेकआउट स्टॉक को मिनिमम दोस्तों I think so यहाँ से 55 एंड 60 तक के जोन्स पर ले आता हुआ देखने को मिलेगा। तो मेरी यही सलाह है दोस्तों कि इस काउंटर में आप होल्ड की कैटेगरी रखें, लोअर साइड पर 47 40 का भी स्टॉक में स्टॉप लॉस लेके चले एंड हायर साइड पर मुझे लगता है कि पचपन रुपए से साठ रुपए तक के टारगेट नियर टर्म में इस काउंटर में आपको जरूर बनते हुए देखने को मिल सकते हैं। लॉन्ग टर्म के टारगेट्स की बात करें तो लॉन्ग टर्म में दोस्तों मेरी यही सलाह है कि वेट करें इस काउंटर में अगले कंपनी के क्वार्टरली रिजल्ट्स का। अगर क्वार्टरली रिजल्ट्स दोस्तों कंपनी के अच्छे आते हैं तो जरूर इसको आप लॉन्ग टर्म में होल्ड करके चल सकते हैं। तो दोस्तों that's it for video. अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें दोस्तों। Thank you for watching this video.